दोस्तो अजकल काफी सारे ऐसे काम है जो आपके बिना आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक हुए हुए नहीं होते हैं जिया दोस्तो चाहे वो किसी बैंक का काम है चाहे वो किसी जॉब से रिलेट काम है चाहे वो कोई सरकारी काम है आपका आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर से लिंक होना काफी जरूरी होता है ऐसे में दोस्तों जब हम अपने नजदी की किसी व्लॉक आफिस में जाते हैं तो वहाँ पे हमें फॉर्म भरना पड़ता है और काफी सारे प्रोसेस करना पड़ते हैं और हमें उतनी दूर जाना भी पड़ता है इसलिए दोस्तों मैंने एक ऐसा तरीका ढूंड निकाला आपके लिए जिससे आप अपने घर पे बैठे हुए अपने मोबाइल फोन से अपने आधार कार्ड को अपने मोबाइल नंबर से लिंक कर सकते हैं और अपने देखेंगे और दोस्तों मैं आपको पूरा प्रोसेस पताने वाला हूँ गयुक्ता अपने आधार कार्ड को अपने मोबाइल नंबर से लिंक कर सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले जो आप यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो को अगर आभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजेगा और बैल आइकन को भी दबा लिजेगा त और करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमने डारेक्ट आपको एप्रकाइशन की लिंक दे लिंक दें आरा यहाँ डिश्क्रिप्सप्राइट से पकर कर सकते हूँ कि यहाँ प्रोबस दोας डाप कर लेंगे यह application आपको इंबाइल में कुछ इस तरीके से खूल जाएगी अब दोस्तो सबसे पहले आपका जो नाम है अदार काड में वह यहां पर टाइप कर लेना है डेट ऑफ बस सही सही जो अदार काड में है वह टाइप कर लेना है फोन नमबर यहां पर आपको टाइप कर लेना है नंबर यहां पे टाइप कर लेना है इतना करने के बाधे थ helping है वो सेलेक्ट कर लेना है और continue करते ही दोस्तों यहां पे सामने इस तरीके से होने लएगा और दोस्तों प्रोसेसिंग फीज्जdes यहां पर 288 रुपे लगते हैं किसी भी आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करने के लिए तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्रोसीड कर देना है सारे प्रोसेस कर देने हैं और आपका आधार कार्ड घर बैठे मोबाइल नंबर से लिंक हो जाएगा वीडियो पसंद आई हो तरीका पसंद आया हो तो व शेयर कीजिएगा वीडियो देखने लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद